डायमंड हब, जब हम डायमंड हब कहते हैं तो आपके दिमाग में क्या नाम आता होगा? भारत में सूरत शहर का नाम बहुत चर्चित है हीरों को लेकर, लेकिन हम इस वक्त Bhavnagar में हैं और आपको बताएं एक बहुत ही दिलचस्प कहानी कि कैसे Bhavnagar से जो डायमंड का उद्योग है वो पनपा, बड़ा हुआ और फिर सूरत भी गया। और इसीलिए आज हम Bhavnagar में हैं। यहाँ के जो डायमंड के इंडस्ट्रीज ओनर्स हैं उनसे भी बात कर रहे हैं, उनसे पूछेंगे कि किस तरीके से आप लोग डायमंड में काम करते हैं। हमारे साथ सबसे पहले हैं नावड़िया जी, यहाँ पर छगन भाई नावड़िया जो diamond traders and manufacturing association के प्रमुख हैं। सर, हमको बताइए कि कहानी बताइए कि कैसे Bhavnagar में डायमंड का उद्योग होता है, पॉलिशिंग का काम होता है, क्योंकि हम अक्सर सुनते हैं डायमंड मतलब सूरत, सूरत, सूरत। यहाँ पर क्या होता है डायमंड?
बहुत साल पहले लगभग 1960 के करीब पालनपुर के जैन लोग, जैन व्यापारी सूरत में डायमंड का काम चालू करते थे। तभी हमारे पाटीदार लोग जो खेती करते थे उसके बच्चे वहां के गए और धीरे धीरे काम चालू किया। फिर वो भी बड़े होके वो खुद का इंडस्ट्री चालू किया, छोटे एक दो घंटे करके। उसका जो नेटिव था वहां पे, ये वतन था उस खुद का, नजदीक गिरता था यहाँ से, तो सब वो सूरत से Bhavnagar आए और यहाँ बहुत बड़ा मतलब काम चालू किया। और जैसे जैसे बढ़ते गए काम और बढ़ता गया, तब सब लोग फिर से वापस सूरत शिफ्ट हो गए।
अच्छा,
क्योंकि एक बात तो ये थी यहाँ सिक्योरिटी थोड़ा बहुत वो प्रॉब्लम था, और दूसरी बात ये थी कि सूरत से बम्बई वो नजदीक गिरता था, तो उस वजह से ज्यादा जो लोग बहुत बड़े हो गए वो सब Bhavnagar से ही सूरत गए हैं।
अच्छा, तो मतलब Bhavnagar का बहुत बड़ा योगदान है डायमंड बिजनेस यानी कि डायमंड पॉलिशिंग और उसको तराशने में। लेकिन यहाँ पर ये इंडस्ट्री बड़ी और ज्यादा बड़ी होनी चाहिए थी, ऐसा क्यों नहीं है?
वो एक कारण तो यही था, मैंने बताया सिक्योरिटी का, वो लॉ
कैसी सिक्योरिटी? जैसे हमको एक कहानी बताइए, क्या प्रॉब्लम
जैसे ये लॉ एंड ऑर्डर का एक तो प्रॉब्लम था। जैसे बहुत देखो एक बहुत बड़ा पैसा कमाए इन लोग, ये आदमी ने, तो उसको परेशान करते थे, पैसे मांगते थे, ऐसा सब पहले बहुत होता था। पिछले 15-20 साल से तो कुछ होता नहीं है, लेकिन पहले होता था।
पहले होता था ऐसे
तो उस वजह से। और दूसरी बात ये थी वहां से सूरत से बम्बई नजदीक गिरता था, कनेक्शन मैटर था।
कनेक्शन बेटर,
Bhavnagar में इतना कनेक्शन ट्रेन का वो बहुत लंबा गिरता है ना, तो उस वजह से भी ज्यादा वहाँ ट्रांसपोर्ट की दिक्कत था।
ट्रांसपोर्ट की दिक्कत, और इतनी बेशकीमती चीज होती है डायमंड। हम धर्मेश भाई गबानी से भी बात करेंगे जिनके ऑफिस में इस वक्त हम हैं। तो धर्मेश भाई, ये तो थी कहानी, ठीक है, हमें अब बताइए कि यहाँ पर डायमंड का कौन सा उद्योग होता है, कैसे काम होता है डायमंड्स का?
बेसिकली Bhavnagar वो स्मॉल डायमंड के लिए जाना जाता है। बिग बिग डायमंड सब सूरत में बनते हैं, स्मॉल डायमंड यहाँ पे होता है। स्मॉल डायमंड में क्या होता है कि वर्कर ज़्यादा चाहिए, बिग डायमंड के हिसाब से यहाँ पे वर्कर ज़्यादा चाहिए, तो Bhavnagar ज़्यादा वर्कर को नौकरी दे सकता है।
अच्छा अच्छा, यहाँ पे कितने वर्कर्स काम करते हैं वैसे, कितने?
हाँ,
इस सिटी के हिसाब से 60,000 तो डायरेक्ट ही एम्प्लॉय है यहाँ पे, करीब 60,000 से ज्यादा, और इनडायरेक्टली तो 15-20 हजार और होंगे जो इससे रोजगारी पाते हैं डायमंड रिलेटेड।
अच्छा, तो जब हम छोटे डायमंड्स की बात करते हैं, आप हमें दिखा सकते हैं कि छोटे डायमंड्स कैसे होते हैं, क्या आप काम करते हैं छोटे डायमंड्स का? यहाँ पर खासकर मैंने सुना पॉलिशिंग का काम बहुत होता है।
मैं आपको दिखा सकता हूँ, जिसमें मैं आपको रॉ मटेरियल दिखाता हूँ।
दिखाइए। दिखाइए। तो ये है रॉ मटेरियल।
ये रॉ मटेरियल है,
अच्छा, ये कहाँ से आता है सर?
ज़्यादातर बेल्जियम से, रशिया, बेल्जियम इसका हब है।
हाँ,
अफ्रीका और रशियन दोनों दोनों जगह माइनिंग है, वहीं से सब माल आता है।
अच्छा अच्छा अच्छा, Bhavnagar में
Bhavnagar में, Bhavnagar सूरत सब जगह।
सब जगह।
हाँ,
और ये जो रॉ मटेरियल है ये यहाँ जो आप छोटे डायमंड्स की बात कर रहे थे ये है, तो इनको कैसे बनाया जाता है यहाँ पर?
इसका Bhavnagar में एसोर्ट यूनिट सब है, जो आप डायमंड के ऑफिस बोलते हैं ना, वो सब एसोर्टिंग यूनिट है।
अच्छा,
यहाँ पे इसकी प्रोसेस होती है अलग अलग तरह से कि असोर्टिंग में जो डायमंड में स्पॉट खराबी है, कौन सा डायमंड बनाना है, कौन सा कलर का बनाना है, शेड के हिसाब से।
जैसे हमें बताइए कि मतलब ये जो सारे डायमंड्स हैं इनको यहाँ पर सॉर्ट करते हैं, दिखाइए हमें।
हाँ, सॉर्ट करते हैं इस तरह से, इसके कलर के हिसाब से।
एक जैसे थोड़ा काला सा निकल आया तो एक थोड़ा चमकदार है, थोड़े पीले हैं थोड़े।
हाँ, चमकदार है, थोड़े पीले है।
अच्छा, तो ऐसे करके सॉर्टिंग करते पड़ती पहले, और इसमें कितना समय लगता है सर?
हाँ, पहले असोर्टिंग इसकी प्रोसेस तो बहुत लंबी है। करीबन असोर्टिंग करने में 15 से 20 दिन लगते हैं।
इतना सा माल जो है, ये जो पैकेट आपने रखा है अभी।
इसको असोर्टिंग करके, हाँ, ये पैकेट जो रखा है ना, ये तो खाली कलर के हिसाब से असोर्ट हुआ है।
हाँ।
अब इसमें जो मिस्टेक है, ये वाला सब स्पॉट जो मैंने आपको दिखाया था, इसमें जो मिस्टेक है उसको इसकी प्रोसेस आगे होती है। सबसे पहले इसकी प्रोसेस होती है स्कैनिंग। स्कैनिंग होता है, गैलेक्सी स्कैनिंग उसको बोलते हैं। वो स्कैनिंग में जैसे हमारी बॉडी में जो एक्सरे होता है कि एग्जाम्पल की हमारी बॉडी में, हाँ, तो हमको दिखा देते हैं, उस तरह से डायमंड का एक्सरे होता है, स्कैनिंग होता है।
अच्छा, तो इसमें कोई स्पॉट है वो दिखा देगा मशीन।
हाँ, कोई, हाँ, डायमंड में कहाँ पे दिक्कत है तो उसका प्लानिंग होता है, उसको गैलेक्सी प्लानिंग बोलते हैं।
अच्छा।
तो प्लानिंग में क्या होता है कि एक डायमंड में बीच में कोई स्पॉट है, कोई मिस्टेक है, जीरम है, ऐसा डायमंड के मिस्टेक को जीरम बोलते हैं, नास बोलते हैं, ऐसा, तो उसको निकाल कर हमको हीरा पॉलिश करना है। तो कहाँ से हम उसको काटेंगे लेजर लाइन से, तो हमको ज्यादा वेट मिलेगा, क्वालिटी मेंटेन होगा, उसके हिसाब से पहली प्रोसेस वो होती है। और बाद में जहाँ से जो प्लानिंग हुआ है उसको उसमें लेजर शाइनिंग लाइन लगती है, इसके हिसाब से लेजर कटिंग में वो हीरा कट जाता है वहाँ पे।
तो आप लोग पूरा ऑटोमेटेड काम करते हैं। फिर इसका फाइनल फिनिश प्रोडक्ट कैसा दिखाई देता है? ये जो डायमंड्स है ये आप सॉर्ट आउट करते हैं, इसका फाइनल फिनिशिंग कैसे दिखता है हमें वो भी बताइए। ये फाइनल फिनिशिंग दिखाई देती
ये फाइनल फिनिशिंग है, आप इसको इस तरह से देख सकते हो इसकी।
है। तो ये हीरे से तो ये तो बहुत चमकदार है।
हाँ, इसका जो मॉडल बनता है ना, जो जिसको डायमंड में हम घाट बोलते हैं, शेप, वो इस फैक्ट्री में यहाँ पे होता है, एसोटिंग यूनिट में। और बाद में जो चमक आती है उसका फैक्ट्री यूनिट पॉलिशिंग जो होता है उसकी सब फैक्ट्री अलग अलग होती है और जगह होती है।
अच्छा,
Bhavnagar में सब ज्यादातर एसोट यूनिट है। एग्जाम्पल ये मेरी ऑफिस है, तो यहाँ पे एसोटिंग होकर gujarat में जहाँ जहाँ पे डायमंड की फैक्ट्री है वहाँ पे सब यहाँ से भेजते हैं और वहाँ से पॉलिश डायमंड होकर यहाँ पे आते हैं।
बेचते हैं। तो देखिए कितना महीन एकदम पॉलिश होके निकला है। एक जगह ये हम देख रहे हैं डायमंड के बड़े बड़े जो पत्थर दिखाई दे रहे हैं, रफ कट जो है, और ये छोटे छोटे यहाँ पर पॉलिश होके, असॉर्ट करने के बाद पॉलिश होके यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, ये फाइनल फिनिश गुड है।
ये फाइनल फिनिशिंग है। फिर यहाँ से आप इनको अपने जो व्यवसायी हैं, दुकान है या फिर जहाँ भी है, जो आपके टाई अप्स है जिनके साथ वहां भेजते हैं, और फिर वो उनको हीरो में या फिर जो नेकलेस होते हैं, रिंग्स वगैरह में तराशा जाता है।
हाँ हाँ, इसका भी अभी ग्रेडिंग होता है। ग्रेडिंग एक कलर के हिसाब से और प्योरिटी के हिसाब से, और इसका डायमीटर, उसको हम चांदनी बोलते हैं।
अच्छा
डायमीटर मतलब वो कितना हीरा है, छोटा बड़ा, उसके हिसाब से इसका अलग अलग असोट होता है और उस असोट के हिसाब से हम उसको बेचते हैं, जो सब ज्वेलर्स है कि सबको।
अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे जो सूरत के जो उद्योगपति हैं वो बहुत ज्यादा मतलब जो उद्योग करते हैं, सरकार की कई नीतियां उनके लिए काम करती हैं। यहाँ Bhavnagar में क्या हाल है जरा बताइए।
वैसे सरकार की नीति मतलब यहाँ पर इतना कुछ सरकार की तरफ से तो कुछ है नहीं। एक बात तो ये है कि हमारी इंडस्ट्री को बैंक ने नेगेटिव जोन में रख दिया, क्योंकि बैंक का क्राइटेरिया रहता है कि इतना परसेंटेज एनपीए हो गया तो पूरा जो इंडस्ट्री है, पूरा जो सेक्टर है उसको नेगेटिव में डाल देते।
क्यों?
वो तीन चार व्यापारी हीरे के बड़े बड़े पैसे लेके निकल गए, तो परसेंटेज वाइज तो हो गया कि एनपीए के क्राइटेरिया में आ गया, लेकिन उसको क्यों दिया, कैसे दिया, वो तो बैंक वाले भी जानते हैं और सबको मालूम है। जैसे मालिया नहीं मतलब ये चौकसी, मोदी, वो सब लेके चले गए, तो उसकी वजह से हमारा पूरा इंडस्ट्री जो है ना वो नेगेटिव जोन में आ गया। अभी हमको मशीनरी लेनी है, कुछ गवर्नमेंट कैसे पैसे देती है, सब्सिडी, इंटरेस्ट सब्सिडी सब, लेकिन इसमें बैंक
नहीं, चौकसी मोदी यहाँ से थे क्या, Bhavnagar से थे क्या?
इंडस्ट्री की बात,
पूरी इंडस्ट्री की बात करें।
हमको मशीनरी लेनी है तो उसके सरकार की कुछ ना कुछ तो रहती है, लेकिन बैंक अगर पैसा देगी तभी वो देंगे, उससे पहले कुछ मिलता नहीं।
आपको लगता है कि मेहुल चौकसी और नीरव मोदी के कारण इंडस्ट्री का नाम खराब होता है?
डेफिनेटली खराब उसकी वजह से ही हुआ।
आप लोग इन सब की निंदा करते हैं,
निंदा नहीं, वो भुगत रहे हैं हम लोग।
भोगी हैं आप।
हाँ, ये क्योंकि ये बड़े बड़े मशीन लाते बहुत कीमती रहते, उसके ऊपर जो गवर्नमेंट कुछ ना कुछ देती है, इंटरेस्ट सब्सिडी, पूरी कैपिटल सब्सिडी, वो हम नहीं ले पा रहे अभी, क्योंकि बैंक हमको देती नहीं है।
अच्छा,
वही दिक्कत है।
ये बहुत बड़ी दिक्कत है।
हाँ
अच्छा, लेकिन इस बार चुनाव में क्या होने वाला है? क्या ये दिक्कतें आपने डिस्कस की हैं सरकार से और
वो की है, लेकिन वो बैंक बोलती है कि ये आपका क्राइटेरिया में वो निकल गया है, तो अभी निकलेगा तभी आपको
कुछ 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 उस पे डिस्कशन चलता रहना चाहिए?
चलता रहता है, डिस्कशन चलता है, और थोड़ा थोड़ा लाइफ मतलब लिबरल हुए हैं थोड़े, कोई कोई बैंक ने चालू कर दिया अभी।
अच्छा, बहुत बढ़िया। और जैसे हमें बता रहे थे धर्मेश भाई भी, जगन भाई भी, कि यहाँ से ये तो सॉर्टिंग होती है, इसके बाद हम आपको ले चलेंगे जहां पर पॉलिशिंग होती है बाकायदा, जहां पर हीरे घिसने का काम होता है, तराशने का काम होता है। यहाँ पे क्या क्या होता है?
यहाँ पे मैंने जो पहले बताया ना कि हीरा का पूरा एसोट हो जाता है, कि जो हीरा हमको पॉलिश करना है, तो जो फिनिश गुड, एसोट का फिनिश गुड है, उसको लेजर लाइन से कटने के बाद इसका शेप जो मैंने बताया था, वो घाट का शेप, वो शेप के लिए स्टिच यहाँ पे किया जाता है,
अच्छा, कैसे किया जाता है जरा बताइए हमें। यहाँ पर हम दिखा रहे हैं आपको कि कैसे स्टिचिंग होती है, स्टिचिंग कहते हैं।
स्टिचिंग कहते हैं उसको।
अच्छा, तो यहाँ पर जो डायमंड्स हम देख रहे थे उसको लाया जाता है और फिर यहाँ पर बताइए कि ये अब क्या हो रहा है।
इसकी जो डाई है, डाई बनती है इसमें, तो आप डाई दिखा दे ना, उस डाई में जो पैकेट में हीरा निकाल कर सिंगल सिंगल पैकेट में सिंगल सिंगल हीरा होता है, उसको केमिकल, हाँ वो केमिकल में उसको केमिकल के ऊपर को चिपका है, मतलब स्टिच किया जाता है।
ये हीरा निकाला जा रहा है,
और स्टिच करने के बाद इसमें जो लेजर लाइन के हिसाब से लाइन है, जहां से हमको हीरा काटना है, उसका फाइनल स्टिचिंग यहाँ पे होता है, सेटअप, उसको हम सेटअप बोलते हैं।
ये इसमें लगा दिए हैं सारे हीरे केमिकल के साथ। फिर इसको आप क्या अवन में गरम भी कर रहे हैं आप कह रहे हैं?
ओवन में गर्म करेंगे, ओवन में तो गर्म करने के बाद आप इधर आ जाइए।
अच्छा, गरम क्यों किया जाता है इसको?
जो केमिकल गीला होता है उसको लेजर में, लेजर कटिंग में जब डालेंगे तो निकल जाता है। इसके लिए उसको गर्म करके उसको हार्ड किया जाता है।
अच्छा, और फिर यहाँ पे ये क्या किया जा रहा है? ये अब गरम करके हार्ड करके आप यहाँ पर ले आए।
हाँ,
तो यहाँ पे कैसे कर रहे हैं ये?
यहाँ पे जो लेजर लाइन जो आपको दिख रही है डायमंड में, उस लाइन के हिसाब से उसको सेट करते हैं कि कहाँ से हमको हीरा काटना है, वो सेट होता है। वो सेट हो जाने के बाद ये जब जो डाई दिख रही है ना आपको, वो जब जाती है 4P machine में, लेजर मशीन में, वहां पे इसका शेप बनता है।
पूजा, आप कब से यहाँ काम कर रही हैं और क्या काम करती हैं आप?
6 महीने से यहाँ काम करती हूँ और ये मैं सेटअप का काम करती हूँ।
अच्छा, तो आप कितना पढ़ी हुई हैं?
बाहर।
12th तक पढ़ लिया है Bhavnagar में। तो फिर 12th के बाद आपने ये काम क्यों चुना करने के लिए?
पापा बीमार हो गए इसलिए, तो घर में को चलाने वाला कोई नहीं था।
तो आप पूरा घर चलाती हैं यहाँ पे काम करके? आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं। और आपके दो छोटे भाई भी हैं क्या? तो पूजा यहाँ पर एक ऐसा काम कर रही है जिससे उसका घर चलता है और जिम्मेदारी है पूजा पे यहाँ पर यहाँ काम करने की। फादर बीमार हो गए थे और दो छोटे भाई हैं, उनका ध्यान रखती हैं। और ऐसी ऐसी लड़कियों को तो बहुत ज्यादा प्रोत्साहित करना भी चाहिए क्योंकि उनका जो काम है उसकी वजह से घर चलता है पूरा। पूजा, आप रो क्यों रही हैं, पहले मुझे बताइए।
पापा की याद आ गई, मेरे फादर नहीं है,
हाँ? आप रोइए मत, आप जो काम कर रही हैं आपके काम की वजह से आपका घर चल रहा है। बहुत जिम्मेदार आप लड़की हैं और 12th तक पढ़ चुकी हैं, ये बहुत बड़ी बात है। आपके यहाँ पे इतनी सारी फ्रेंड्स हैं, क्या वो आपको सपोर्ट करती हैं?
करती है ना।
सपोर्ट करती हैं,
इसके फादर एक्सपायर हो गए।
तो इनके सपोर्ट से आप यहाँ पर रोज आती हैं काम करने के लिए।
मैं और मेरी छोटी बहन वहाँ है।
अच्छा, कहाँ पर है?
वो हाँ।
ये आपकी छोटी बहन है। वो देखो, आपको देख के वो भी रोना चालू कर दिया।
हम दोनों बाइक लेके आते हैं।
स्कूटी पे आते हैं दोनों। तो मुझे बताएंगे कि यहाँ पर काम कैसे करती हैं आप, क्या क्या काम करती हैं, जरा दिखाइए।
સ્ટિચિંગ આપણે हमें સ્ટિચિંગ કરી નાખે પછી આમાં લાઈન હોય
और कितनी जल्दी आपने काम सीख लिया?
2-3 दिन में।
2-3 दिन लगे बस।
यहाँ ब्लैक लाइन હોય ને, બ્લેક લાઈન અહીંયા મેળવવાની।
हाँ, तो आपने बना दिए ब्लैक लाइन।
हाँ, થઈ ગયા બધી, આ મેળવી જાય છે પછી इसको।
इससे डायमंड में जो फॉल्ट होती है वो हटाने के लिए होता है, जो मिस्टेक होती है।
फिर 4P में वहां जाके निचला भाग काट देते हैं यहाँ से।
बहुत ही बढ़िया।
तो देखिए पूजा, आप कितने साल की हैं अभी?
18।
तो पूजा जैसी जो लड़कियां हैं यहाँ पर, वो Bhavnagar के डायमंड पॉलिशिंग और डायमंड असॉर्टिंग इंडस्ट्री में काम कर रही हैं और कितनी अच्छी बात है, परिवार के लिए मदद कर रही हैं, यहाँ पर कमाई कर रही हैं, 12th तक पढ़ी हुई हैं। और ऐसी कई लड़कियों के लिए Bhavnagar में जो स्मॉल डायमंड यानी कि छोटे डायमंड का उद्योग है वो बहुत जरूरी है और बहुत ही अच्छी ये मुहिम है यहाँ की कंपनीज की भी कि वो ऐसी लड़कियों को जिनको रोजगार की जरूरत है उनको रोजगार यहाँ पर देती हैं और जो यहाँ का यूथ है ज्यादातर वो इसी काम में एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर पा सकता है और कम से कम यहाँ पे 10 से 20 हजार या 25 हजार तक की सैलरी महीने की यहाँ पर जो युवाओं को है, खासकर महिलाओं को जो कमा सकती हैं, अपने घर में दे सकती हैं, उनके लिए काफी फायदेमंद होता है। प्रदीप गुप्ता के साथ Bhavnagar से मिलन शर्मा, aaj tak.